Whatsapp verification code one hour problem. आप देख सकते हो ये इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। We could not call you और we could not text. WhatsApp verification code नहीं आ रहा है, 1 आवर प्रॉब्लम। अब ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है? आप जैसे व्हाट्सएप में लॉगिन करने जाते हो तो तभी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाती है। तो घबराने की कोई बात नहीं, आज की इस वीडियो में हम जो है इस प्रॉब्लम को आपके सामने फिक्स आउट करेंगे। अगर आपका भी व्हाट्सएप के ऊपर ओटीपी जो वेरिफिकेशन कोड होता है वो नहीं आता है, बहुत टाइम हो जाता है लेकिन आपका फिर भी आपको वेरिफिकेशन कोड नहीं आता है, तो इसके लिए आज की इस वीडियो में मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। इसके लिए आपको कोई भी वेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आपका तुरंत आ जाएगा। उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना है। चले आज हम उस स्टेप का आपको बता देते हैं। सबसे पहले आपको जो है ये प्रॉब्लम आ जाती है व्हाट्सएप वेरिफिकेशन की कोड के बारे में। तो उसके लिए आप सभी को जो है यहाँ पे एक प्रॉब्लम आपको ये जो देखने को मिलती है, इसका जो सॉल्यूशन क्या है आज मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। उसके लिए आपको जो है सबसे पहले जो है आप अपने जो यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र आपको जो देखने को मिलता है इसको ओपन करना है। आप ओपन करने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। आप सर्च बार पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आपको सर्च क्या करना होगा। यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट। आप देखो यहाँ पे आपको व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट लिखना है और यहाँ पर आपको व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट आपको ऐसे लिखना है। व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट लिखने के बाद यहाँ पर आपको व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप जैसे यहाँ पे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट ऑप्शन यहाँ पे क्लिक हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है कॉन्टैक्ट यूज़ और दूसरे नंबर पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आप इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करने के बाद आप देखो कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है आपका व्हाट्सएप का, जो यहाँ पे कॉन्टैक्ट का साइट। तो ये ऑफिशियल है, यहाँ से हमें अभी यहाँ पे काम करना पड़ेगा। क्या काम करना है आपको यहाँ पर कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट आपको ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पे व्हाट्सएप मैसेंजर सपोर्ट, तो यहाँ पे उसके नीचे ही कॉन्टैक्ट यूज़ का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद आपका कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप का जो ऑप्शन यहाँ पे जो है ओपन हो जाता है। तो ऐसे में आपको यहाँ से नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको जो यहाँ पे आ, सबसे पहले अपनी कंट्री को सेलेक्ट करना है, आप किस कंट्री से हो। अपनी कंट्री को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे दे देना है। यहाँ पे मैं, मैं दे देता हूँ मेरा मोबाइल नंबर। आप यहाँ पे मैं अपना मोबाइल नंबर दे देता हूँ। तो देखो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जो भी आपका रहेगा, यहाँ पे अपना जो आपका व्हाट्सएप का यहाँ पे 1 आवर यहाँ पे ओटीपी का प्रॉब्लम आ रहा है, जो ओटीपी नहीं आ रहा है, वही नंबर आपको यहाँ पे दर्ज करना है। यहाँ पे आपको अपना नंबर दे देना है। आप नंबर देने के बाद नीचे आपको ईमेल एड्रेस की बारी आती है। तो आपको आपके जो मोबाइल के अंदर जो ईमेल आईडी है आपकी, जो जीमेल आईडी, वही आपको यहाँ पे दे देना है। तो यहाँ पर मैं आपको वही यहाँ पे जो है जीमेल आईडी को यहाँ पे मैं दे देता हूँ। तो मेरी जो मोबाइल के अंदर जो जीमेल आईडी है वही यहाँ पे मैं दर्ज करता हूँ। आपको भी यहाँ पे अपनी जो मोबाइल के अंदर जो अभी मौजूद है आपकी जीमेल आईडी, वही आपको एक ईमेल जीमेल आईडी दे देना है। अब देने के बाद आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से प्रोसेस हो जाएगा हमारा।
सेवेंटी परसेंट। आप देखो नीचे आपको थोड़ा सा नीचे आ जाना है। आपको यहाँ पे जो अगर आपके पास iphone के ऊपर आप यूज़ करते हो व्हाट्सएप और iphone में आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो iphone को सेलेक्ट करना है। अगर आपका एंड्रॉयड है, जैसे कि यहाँ पे मैं रेडमी, वीवो, ओप्पो, सैमसंग या फिर आपका रियलमी या फिर आपका नार्जो, ओप्पो, वन प्लस कोई भी सा मोबाइल है तो उसके आपको यहाँ पे सैमसंग का भी मोबाइल है तो उसके लिए आपको जो सिंपल है एंड्रॉयड को सेलेक्ट करना है। आप एंड्रॉयड को सेलेक्ट करने के बाद आप सभी को जस्ट यहाँ से नीचे जाना है। अब नीचे जाने के बाद आपको प्लीज़ यहाँ पे आपको एक मिलेगा एंटर बिलो, तो यहाँ पर आपको क्या लिखना पड़ेगा, जस्ट यहाँ पे देखो, dear WhatsApp my verification code is not coming, I wait one hour but my verification code not coming, I request you to solve this problem. तो यहाँ पे देख सकते हो आपको यहाँ पे छोटा सा एक मैसेज आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। ये जो मैसेज जो है आपका तुरंत आपको यहाँ पे एक घंटे के अंदर आपका वेरिफिकेशन कोड आ जाएगा, एक घंटे के अंदर आपका ओटीपी आ जाएगा। तो उसके लिए आपको जो है दोस्तों ये वाला मैसेज आपको लिखना है, dear WhatsApp my verification code is not coming, I wait one hour but my verification code not coming, I request you to solve this problem. आपको ऐसा लिखना है, इनको बता देना है क्लियरली। जैसे यहाँ पे मैंने लिखा है यहाँ पे आपको वही सेम टू सेम लिखना है। अगर आपको ये चाहिए तो मैं कमेंट बॉक्स में इसको दे दूंगा, या फिर आप इसका स्क्रीनशॉट लेके सेम टू सेम यही आपको दर्ज करना है, सेम टू सेम यही आपको लिखना है। लिखने के बाद नीचे आपको यहाँ पे आ, ये सारे प्रोसेस हो जाने के बाद, सारे प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ से नीचे जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नेक्स्ट स्टेप। इस नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट यूज़ का आपका जो फॉर्म जो है पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा। अब नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेंड क्वेश्चंस, अब इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आपका यहाँ पे ये सेंड हो जाएगा। अब सेंड हो जाने के बाद में आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, अपनी व्हाट्सअप को ऐसे लॉन्ग प्रेस कर दो, या फिर आप ऐसे बैक चले जाओ यहाँ से और यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऑप्शन में चले जाओ। यहाँ पर आपको जाना होगा ऐप्स के ऑप्शन को ढूंढ लेना है। ऐप्स का ऑप्शन ढूंढने के बाद ऐप मैनेजमेंट में चले जाओ। यहाँ पे आपको ऊपर सर्च करना है WhatsApp application. WhatsApp application search करने के बाद ओपन करना है। यहाँ से आपको चले जाना है और स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे ये जो मैं बताया गया स्टेप्स को फॉलो करोगे सारे, और उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट यहाँ पे व्हाट्सअप का अपने जो है क्लियर कैच करना है। उसके बाद आपका जो 1 आवर का जो प्रॉब्लम है, जो ओटीपी नहीं आ रहा है, तो उसके लिए आपको यहाँ से साथ ही क्लियर जो यहाँ पे आपको देखने को मिला है क्लियर डाटा, इसको भी यहाँ पे मार देना है। क्लियर डाटा मारने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, जस्ट आपको जो यहाँ पे अभी आपको जो यहाँ पे लॉगिन करने के लिए चले जाना है। अब मैं यहाँ पे जाता हूँ लॉगिन करने के लिए, तो मुझे यहाँ पे ओटीपी सब कुछ आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ और यहाँ से मैं लॉगिन कर देता हूँ। तो अभी यहाँ पे मैं दोस्तों लॉगिन कर रहा हूँ।
फाइनली दोस्तों प्रूफ के साथ देख सकते हो, जैसे यहाँ पे मैंने व्हाट्सअप ओपन किया तो मेरा वेरिफिकेशन कोड आ चुका है और मेरा यहाँ पे आसानी से मुझे यहाँ पे मेरा वेरिफिकेशन कोड देखने को मिल गया है। तो कुछ इस तरीके से आप जो अपने व्हाट्सअप के ऊपर जो है वेरिफिकेशन कोड को ला सकते हो, ओटीपी को ला सकते हो, आपकी प्रॉब्लम फिक्स आउट हो जाएगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना और बताए गए स्टेप को फॉलो कर देना।